हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे आम की बहुत ही टेस्टी ड्रिंक है दोस्तों। इसे आप बनाकर स्टोर कर कर 1 महीने के लिए या फिर 6 महीने के लिए भी आप स्टोर कर सकते हैं। बहुत ही आसान सी रेसिपी है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, अच्छे लगे तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। और आप ये ज़रूर बताइए दोस्तों कमेंट में कि आप किस कंट्री से देख रहे हैं, किस कोने से देख रहे हैं इंडिया के, तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा जिससे मैं उसे thanks कर सकूँ। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले दोस्तों हमें कच्चे आम ले लेना है। जे आप 1 किलो हो चाहे 2 किलो, जितना आप बनाना चाहे बना सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, कच्चे आम मैंने 1.5 से 2 किलो के लगभग ले लिया है। और इसे मैं अच्छे से ऐसे देखिए दोस्तों, पहले हम इसे अच्छे पानी से धो के रख दिए थे जब लाए थे मार्केट से, तो उसके बाद हम इसे अब छील रहे हैं। आम को धोना बहुत ज़रूरी होता है, उसको अच्छे से धो लीजिए थोड़ी देर पानी में डुबा कर रखने के बाद, और उसके बाद हम इसे छील कर इसका निकाल लेते हैं। और उसके बाद हम इसको बनाएंगे। इसे वैसे कई तरीके से बनाते हैं दोस्तों, किसी किसी में हम छिलके भी यूज़ करते हैं, पर छिलका अगर यूज़ करते हैं तो कभी कभी उसका जो कसेलापन हल्का सा टेस्ट आ जाता है जो कि अच्छा नहीं लगता, तो मैं छिलके को उतार देती हूँ इसीलिए। और ये देखिए, हम छिलके निकालने के बाद सभी आम को हम ऐसे ही कर लेंगे। और इसके बाद हम इसे थोड़ा सा पीसेस में काट लेंगे, चाहे तो बड़े पीसेस भी कर सकते हैं, चाहे छोटे पीसेस कर सकते हैं। तो मैं इसे पीस पीस काट लेती हूँ जिससे कि अच्छे से उबल जाता है, क्योंकि हम इसे उबालेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, सभी को ऐसे ही पीसेस, आपको जैसा ठीक लगे वैसा आप इसे कट कर सकते हैं। और इसे देखिए दोस्तों, छोटे छोटे पीसेस में काटने के बाद इस तरह से हो गया है। और इसके बाद यहाँ पे एक कुकर ले लेंगे। कुकर में हम सभी जो पीसेस हमने काट के रखा है उसे डाल देंगे। अगर गुठली है उसे हम यूज़ नहीं करेंगे, गुठली को अलग कर देंगे, इसलिए मैंने इसे काट लिया है कि गुठली जो है वो अलग हो जाए। और इसके बाद यहाँ पर हम 2 से 3 गिलास पानी डालेंगे। पानी अच्छे से डालना है, एकदम कम भी नहीं होना चाहिए, वरना नीचे जो है जलने लग जाता है। तो 2 किलो मेरा आम था, तो मैं यहाँ पे 2 से 3 गिलास पानी डाल रही हूँ। और उसके बाद मैं इसे ढक्कन बंद करके इसे 2 सीटी के लिए, 2 सीटी आने तक पकाऊंगी। और ये देखिए 2 सीटी के बाद इसे ऐसे देखिए कितने अच्छे से ये जो है एकदम पक गया है। इसे आप ऐसे चम्मच से भी करेंगे तो एकदम अच्छे से मतलब ये पेस्ट बन जाएगा। और उसके बाद दोस्तों हम इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो इसे ठंडा ज़रूर कीजिए, गरम गरम में अच्छे से नहीं होगा, तो हल्का सा जब ठंडा हो जाए तब हम यहाँ पे देखिए पुदीने की पत्ती है जिसे मैंने साफ़ करके रखा है, उसे पुदीने की पत्ती डाल देती हूँ। 1 से 2 गड्डी आप डाल सकते हैं। और उसके बाद हम इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और ग्राइंड करने के बाद इसे हम छान लेते हैं। छानने से इसका जो पुदीने का जो पत्तियाँ है, रेशा है आम का, ये सब इसमें अलग हो जाता है, हमें चिकना एक पेस्ट मिल जाता है। तो सभी को हम ग्राइंड करके ऐसे ही छान लेंगे। पुदीने की पत्ती ज़रूर डालिए, जिससे कि गर्मियों के लिए फ़ायदेमंद होता है। पुदीने भी अपने आप में बहुत ही एक औषधि का काम करता है दोस्तों, तो पुदीने ज़रूर डालिए, इससे इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है। और अगर आपके पास नहीं है तो बिना पुदीने की पत्तियों की भी आप बना सकते हैं। तो इसे देखिए छान लेते हैं, सभी को हम अच्छे से छान लेंगे, पूरी तरह से देखिए निकल जाता है। और उसके बाद हम यहाँ पे शक्कर की चाशनी बनाएंगे। शक्कर की चाशनी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 1.5 किलो के लगभग शक्कर ले लिया है। यहाँ पर शक्कर की चाशनी को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि मैं जितना ली उतना आप भी लें। 2 किलो आम था तो मैं यहाँ पे 1.5 किलो ली हूँ। 1 किलो भी आप शक्कर ले सकते हैं या फिर 2 किलो भी ले सकते हैं, ये आपके ऊपर है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर 1 गिलास पानी डालकर इसे मैं शक्कर के घुलने तक इसे मैं पका लेती हूँ। तो इसे हम शक्कर के घुलने तक हम इसे पकाएंगे।
और जब शक्कर अच्छे से घुल जाएगा, हमें यहाँ पे कोई तार वार की चाशनी वगैरह नहीं बनाना है, बस शक्कर को अच्छे से घुल जाना है। देखिए शक्कर जब अच्छे से घुल जाए तब हम यहाँ पे जो पेस्ट बना के रखे थे सारा पेस्ट हम इसमें डाल देंगे। और इसके बाद हम पेस्ट के साथ इसे पकाएंगे, जिससे कि थोड़ा सा ये गाढ़ा हो जाए। गाढ़ा हो जाए मतलब एकदम पानी जैसा ना रहे, थोड़ा सा गाढ़ा जब हो जाएगा, चाशनी जैसा हो जाएगा, तब हम गैस को बंद करेंगे। तो क्योंकि हमें स्टोर करके रखना है। ऐसे जब आप बना कर रखते हैं ना तो आपको मतलब एक बार आप मेहनत करेंगे फिर आपको बार बार मेहनत का ज़रूरत नहीं होता है। धूप से अगर कोई आता है, मेहमान आए, चाहे बच्चे स्कूल से आए, जैसे कि गर्मियों में बच्चों का स्कूल खुल जाता है और लू लगने का डर रहता है गरम गरम हवा में, तो फिर बच्चे को आप ज़रूर ऐसे पन्ना बना कर दीजिए, बहुत ही अच्छा होता है हेल्थ के लिए, शरीर को ठंडा रखता है, लू से भी बचाता है। तो ये देखिए दोस्तों, जब ये गाढ़ा हो जाएगा तब हम गैस को बंद कर दिए हैं। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पर डाल देती हूँ जीरा पाउडर है, भुना हुआ जीरा का पाउडर है। जीरा पाउडर से इसका टेस्ट भी बढ़ता है और खाने में पीने में भी अच्छा लगता है, और जीरा जो है फ़ायदेमंद भी होता है हेल्थ के लिए। तो यहाँ पर हम इसे गैस को बंद करके इसे ठंडा कर लेते हैं। थोड़ी देर ऐसे हिला कर ठंडा करिए, वरना ऊपर में जो है ये परत जम जाता है। तो हम इसे थोड़ी देर हिला लेते हैं ऐसे ही चम्मच से। और जब ये अच्छे से जब ठंडा हो जाएगा, इसे रख दीजिए ठंडा होने के लिए। जब ठंडा हो जाए तो आप इसे जैसे कि जब भी बनाए हैं 2-3 घंटे बाद आप देखिए, जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए या फिर दूसरे दिन आप इसे डालिए, क्योंकि हमें बोतल में भर के फ्रिज में रखना है, तो अच्छे से ठंडा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसे आप छोड़ कर रख दीजिए एक दिन के लिए। उसके बाद दूसरे दिन आप इसे ऐसे कोई भी बोतल या फिर कांच की जार या कांच का बोतल आपके पास जो भी है, इसमें आप डालकर स्टोर कर कर इसे आप फ्रिज में रख सकते हैं दोस्तों, ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगा। और जब भी आपको बनाना है तो जैसे कि आपको बनाना है तो यहाँ पर देखिए 2 गिलास ले ली हूँ मैं, इसमें 1/4 हिस्सा हम ये जो बना के रखे थे मतलब आम का पेस्ट, उसे हम डालेंगे। और उसके बाद यहाँ पर हम पानी डाल देंगे। तो पानी आप चाहे तो ठंडा पानी डाल सकते हैं या नॉर्मल पानी, क्योंकि जो हमने पन्ना बना के रखे था वो ऑलरेडी फ्रिज में रखे रहते, ठंडा हो जाता। तो आपको ज़्यादा ठंडा पीना है तो ठंडा पानी मिला लीजिए, जब कम ठंडा पीना है तो नॉर्मल पानी मिला लीजिए। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा काला नमक डाल रही हूँ और यहाँ पर आइस क्यूब डाल देते हैं। और इसके बाद हम इसे चम्मच से अच्छे से मिला लेते हैं। बस आपका ठंडा ठंडा ड्रिंक बनकर तैयार है, एकदम टेस्टी और हेल्दी है ना, बहुत ही आसान। इसे आप झटपट बना सकते हैं। इसे बनाकर रखने के बाद आप ऐसे ही इंजॉय कीजिए। कैसा लगा रेसिपी शेयर ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों को। तो चलिए अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।